तो हेलो भाई लोगों, क्या हाल है आप लोगों के? उम्मीद करता हूँ सब बढ़िया ही होगा। मेरा नाम है मास्टर CRONOUS और आ गए हम एक ब्रांड न्यू pubg mobile की वीडियो के साथ। तो बेसिकली भाई लोगों, इस गेम प्ले के अंदर यासना का एक बहुत खतरनाक सीन है, जहाँ ने बहुत ज़्यादा ही गंदे बंदे पहले, तो वो सीन देखना मत भूलना।
दोनों राइट
और रही इस गेम प्ले की बात, तो उतरते ही मुझे मिल जाती है स्कारएल, और स्कारएल मिलते ही मुझे आता है कुछ गन फायरिंग के साउंड। तो चलो चलते हैं बंदों को पेलने।
स्कोडा बता रहा अपना सेकंड नंबर चार चार इंदिरा। ओ ये
तो भाई ये क्या था यार, उस ऑफलाइन बंदे का तो फिर भी समझ में आता है, पर ये घर वाला बंदा क्या कर रहा था? हाइट एडवांटेज होने के बाद भी मुझे नहीं मार पाया। इन बंदों को मारते ही जैसे मैं इनकी पेटे लूटने के लिए आगे बढ़ा, मुझ पर थ्री स्टोरी से फायर हुआ और उस बंदे ने मुझे पेटी लूटते में डिस्टर्ब करा। अब तुम लोग देखना मैं उसे कैसे डिस्टर्ब करता हूँ।
कहाँ पर है ये? कहाँ पर है बंदा जो? चलो बम मारो मारो।
तो भाई इसे कहते हैं जैसी करनी वैसी भरनी।
कहाँ पर कहाँ पे नॉक किया जल्दी बता।
अगर तुम दूसरों में उंगल करोगे तो तुम्हारे अंदर भी उंगल होगी ही होगी।
मैं आता हूँ पास में।
इस जगह मेरी सिचुएशन थोड़ी क्रिटिकल हो चुकी थी, क्योंकि मेरे सामने ही बंदा और मेरे राइट साइड में ही बंदा और मेरी सिर्फ वन एच पी।
हाँ बंदा नॉक तो कर दिया।
तो मैंने लिया जय श्री राम का नाम और पहुंच गया राइट साइड वाले बंदे को पेलने। जैसा कि मैंने तुम्हें मेरी पिछली वीडियो में बताया था कि सस्ते हेडफोन पहन के कभी भी pubg मत खेला करो, नहीं तुम्हारा हाल भी इस बंदे जैसा ही होगा।
थ्री स्टोरी पे कोई नहीं है थ्री स्टोरी पे तो। वो फुटस्टेप आ रहे लेकिन नहीं है।
इसके बाद एक बॉट को मार के और थोड़ा हील वील लगा के चलते हैं अपने नॉक बंदे को फिनिश करने।
वो फुटस्टेप आ रहे लेकिन बंदा कहाँ पे है? किल आया कोई?
तो इधर हमारी सिचुएशन कुछ ऐसी हो चुकी थी कि हमारे सामने से फायर हो रहा है और हमारे जस्ट पीछे वाले घर से फुट आ रहे हैं। तो हमने थोड़ी समझदारी दिखाई और जिस घर से फुट आ रहे थे उसी घर में चले गए। इस बंदे को तो हम इजीली नॉक फिनिश कर देते, फिर असली प्रॉब्लम तो इसके बाद आती है, देखना।
भाई डैमेज है। होता तो मैं नहीं किल वो एम फोर डैमेज कर ले आता
इधर मैं थोड़ा सा पैनिक हो जाता हूँ क्योंकि इस घर में होता है कैंपर जो मेरे टीममेट को नॉक कर देता है। फिर भी बिना किसी एचपी गवाए मैं उस बंदे को मार ही देता हूँ।
ऊपर है ऊपर है। रुक जा।
नेट के बाद सुनते ही बंदे की फटके चार हो जाती है और वो हर बड़ाहट में नीचे कूद जाता है और नीचे कूदते ही मेरे हाथों टाटा बाय बाय हो जाता है।
बता दे उठाने पीछे भागेगा। नीचे कूद गया ओपी ओपी बहुत सही बहुत सही मेरे भाई बहुत सही ओपी।
अब आप लोग देखोगे एक नेक्स्ट लेवल कैंपर जो गर्मी के कारण अपनी खुद की छत पे ही सो जाता है। मैं मानता हूँ अभी सर्दियाँ नहीं आई हैं, पर pubg में छत पे कौन सोता है यार।
आपकी एमओ चाहिए क्या? ठीक है।
हाँ। मैं
कोचिंग ही खाली करते हैं हम पहुँचते हैं रोजोक, और रोजोक हिल पहुँचते ही हम पे होते हैं स्कूल से फायर। तो हमने सोचा फॉल बैक करने में समझदारी है, इसलिए हम पहले गाड़ी से फॉल बैक करते हैं, फिर जाते हैं स्कूल।
जल्दी बैठ
स्कूल पहुँचते ही मेरा टीममेट एक बंदे को नॉक कर देता है और मुझे छत से किसी के भागने की आवाज़ आती है। तो चलो चलते हैं उसकी भागा दौड़ी रोकने।
ये पीछे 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 यहाँ पे।
भाग भाग के वो थक गया होगा भाई, थोड़ा आराम कर ले। तो दोस्तों इंतज़ार की घड़ी अब ख़त्म हो चुकी है, क्योंकि वो सीन आ चुका है जिसके बारे में मैंने आपको वीडियो की शुरुआत में बताया था।
तुम तू मेरे ऊपर फायर लेते रहो मैं फ्लैंक मारता हूँ ठीक है?
तो यहाँ सीन कुछ ऐसा हो गया था कि हम ड्रॉप लूटने आए थे और हमें पता चलता है यहाँ दो पार्टियाँ पहले से ही लड़ रही है, तो हमने सोचा थर्ड पार्टी करके किल निकाल देते हैं, पर देखो यहाँ हमारे साथ क्या हुआ।
फायर अरे रे
इधर मेरा टीममेट उनमें से एक बंदे को नॉक निकाल देता है और उसके टीममेट आगे डासे ले जाके कवर में चले जाते हैं और वहाँ से खड़े होकर हम पर लगातार फायरिंग करने लग जाते हैं, जिससे मेरा टीममेट नॉक हो जाता है और सिचुएशन इंटेंस हो जाती है।
अरे पता नहीं।
इधर मैं अपने टीममेट को सेफली रिवाइव दे देता हूँ, जिससे आगे कोई प्रॉब्लम ना आए।
सकता है तू।
मेरे टीममेट को रिवाइव देते ही मैं उनके एक टीममेट को एम फोर की स्प्रे से नॉक निकाल देता हूँ। उनके टीममेट को नॉक निकालते ही मेरा खुद का टीममेट भी नॉक हो जाता है और मुझे बिना किसी कवर के कारण ओपन में ही लेटना पड़ता है। ओपन में लेट के मैं बंदे को खूब फायर देता हूँ, पर वो कवर में चले जाता है और मेरे पास सही एंगल नहीं होता, इसलिए मैं उसको नॉक नहीं निकाल पाता हूँ।
আর বেশি নেই আর এনিমি দেখতে পেলাম না।
इतनी सी देर में एक डासिया और आ जाती है जिसमें से कुछ बंदे निकलते हैं, उनमें से मैं एक बंदे को नॉक एंड फिनिश कर देता हूँ। उस बंदे को नॉक फिनिश करते ही मेरे जस्ट पीछे से एक यूएस और निकलती है।
मेरी
इस जगह मेरी हालत कुछ ऐसी हो चुकी थी कि मेरे आगे से फायर हो रहा है, मेरे साइड से फायर हो रहा है और मेरे चारों तरफ गाड़ियाँ घूम रही है और मैं ओपन में लेटा हूँ। ओपन में लेटे लेटे ही मैं उन यूएस वाले बंदों पे फायर देता हूँ और उनमें से एक को नॉक निकाल देता हूँ।
वो मेरे पे एमओ हो गई खत्म अब।
उस बंदे को नॉक निकालते ही मेरी एम फोर की सारी गोलियाँ ख़त्म हो जाती है और मेरा आखिरी सहारा ए के एम बचती है।
क्यों?
इस पॉइंट पे मेरे पास कोई कवर नहीं था, इसलिए मैं अपने आगे एक स्मोक डाल देता हूँ जिससे मेरे पास थोड़ा कवर तो हो जाए। इस पॉइंट पे मुझे ऐसा लगने लग गया था कि भाई अब मैं ज़्यादा जीने वाला नहीं हूँ। इतनी सी देर में मेरा टीममेट एक घातक एंट्री मारता है जिससे उन बंदों का ध्यान पूरा भटक जाता है, जिससे मैं उन्हें आराम से पेल देता हूँ।
मैंने कहा गाड़ी से उड़ा दूँगा जो गाड़ी डूब गई।
अगर आप लोगों को याशना वाला सीन थोड़ा भी पसंद आया हो तो please like share and subscribe कर देना, इससे बहुत मोटिवेशन मिलता है यार।
हुआ।
उन बंदों को पेलते ही हमारी कुछ और बंदों से टक्कर होती है।
Watch out.
अब देखो उन्हें हम कैसे मारते हैं।
Watch out.
इस लोकेशन में लेटा हुआ है बिल्कुल फिक्स। मेरा मार्क पे मारता जा तू मार देगा आराम से।
Watch out.
मेरे मार्क पे वापस मार मेरे मार्क पे वापस। दो बंदे हैं दो बंदे हैं एक को नॉक निकाल दूँ? इसकी जस्ट मार
Let's go.
और यहाँ एम फोर के एक ही स्प्रे से दो बंदे निपट जाते हैं। इनकी टीम का सिर्फ एक लास्ट बंदा बचता है, उसको हम इतनी गंदी तरह मारते तुम लोग देखना।
हाँ,
बेचारे बंदे को संपट ही नहीं पड़े कि मेरे साथ क्या हुआ।
देखना।
बहुत देर तक जोन में गाड़ी घुमाने के बाद हमें कोई बंदा नहीं मिलता, इसलिए हम इन घरों में आके होल्ड करते हैं। और हमारी किस्मत देखो, इस घर में आते ही हमें डांसे की आवाज़ आ जाती है।
उतर गए बंदे मैं मार
और ये बेचारा डांसे वाला बंदा अपने टीममेट से अलग अलग ही चौड़ में घूम रहा था।
इधर।
अब बारी थी उस डांसे वाले बंदे के टीममेट्स को ढूंढ ढूंढ के मारने की, जिसमें से एक बंदा तो हमें ये हिल पे दिख जाता है गिली सूट वाला, इसको भी हम बहुत बुरी तरह मारते हैं।
पे ठुक गई पे ठुक गई। तू मैं मारूं क्या?
अब बारी थी उन बंदों के आखिरी टीममेट की, और वो बंदा पत्थरों के अंदर ऐसा छुपा हुआ था ना, तुम लोग देखना।
लेटा हुआ है देखना पीछे दिखा तेरे को पत्थर पे। पीछे
पत्थरों के बीच में ये बंदा ऐसा शेर बन के लेटा हुआ था कि इसे हमें भीगी बिल्ली बनाना ही पड़ा। तो इस बंदे को मारते हमें एक और डिलीशियस चिकन मिल जाता है। और अगर आपको ये गेम प्ले पसंद आया हो तो please like share and subscribe कर देना, और हमारा इंस्टाग्राम को जाके फॉलो करो, link given down in description.